दुनिया का सबसे पाफुल लैपटाप, येस, i9 13th Gen with RTX 4080, my English viewers, turn on the subtitle, अब इसको मेरी 99% audience तो अफोर्ड नहीं कर सकती, in fact मैं भी नहीं कर सकता, but feel तुम्हें पूरी दिल बादूंगा, तो शिरू करते हैं दबा खुलाई के साथ, तो भाई बहुत excitement है क्योंकि बिल्कु ले लापटाप है हमारे पास, सबसे पहले plastic का माल, भाई सहाब, ये जंग पर जा रहे हैं क्या, मतलब लापटाप दे रहे हैं, क्या दे रहे हैं, चार्जर है, ओ भाई सहाब, 330 वाट का अड़ाप्टर, ये मेरा फोन है, ये अड़ाप्टर है, मतलब देखो इसको, मतलब मान मैं हेवी अडाप्टर को अनुमान जी का घदा बोलता हूं बट इन्हों ने सिर्सली लिया बहुत हेवी है मतलब आज तक का हेवी एस्ट अडाप्टर है ठीक है डाम चलो फिर इसको खोल लेते हैं डब्बे के अंदर डब्बा और फर्मकॉल की पैकिंग और यह है तुम्हा लाप्टॉप की स्पेक्स बता देता हूं तो यह वाला तुम्हारा आइनाइं 13 जन का लाप्टॉप है चोबिस स्कोर और बत्यस थ्रेज्ट का वाला बत्यस जीवी की टीडियार 5 राम है दो टीबी की एससडी है और आर्टेक्स 4080 लेटेस्ट माल और वीडियो छोड़े क कोई नहीं भागेगा क्योंकि असली माल तो भी शुरू हुआ है तो सामने है प्रिटेटर की मिटालिक ब्रैंडिंग सिंपल फिंगर प्रिंटी लाप्टॉप है यहाँ पे ग्रिल है LED वाली जिसका फाइदा मैं तुम्हें दिखाऊंगा अभी और नीचे से दो रेक्टें अब कीगी इसको तुम एक हाथ से घोल सकती हो तो दाट इस अ गुट पाइंड माइफेवरेट पार्ट नू ब्रैंडिंग अन देख इस शोस प्रिमियमनेस वह है ना ससनसे लाप्टाप हमारे तफ के विक्टर्स और डेल के इंटल लोगो एंवीडिया प्रता नी कौन कौ यह बहुत जादा तो हां इसमें पर्की आरजी भी आता है देखी रहे हो दूम अब एक और फीचर वह यह ग्रिल यह भी कस्टमाइजिबल है तो अगर तुम इसका प्रिडेटर सेंस आफ्टर चलाओ गे और इसके सिनारियो में जाओ गे तो भाई यहां पर पलसा लाइट ना जाने बहुत सारे है और पीछे अगर तुम एरिया पर जाओगे ठीक है तो पीछे का जो डेक है तुमारा उसको भी तुम कंट्रोल कर सकते हो अगर तुमें बीच वाले का कलर रेड चाहिए तो रेड हो जाएगा ठीक है कोई दिपकत नहीं है बट अभी इसका जो हो गया तो मतलब की कस्टमाइजेशन बहुत अच्छे है अस लापटाप में अब आते हैं इसके फाइदे नंबर दो यह जो LED है यहां पर यह मिनी LED है यानि कि तुमारा लापटाप आते ना उन से स्लाइटली बेटर यानि कि ब्राइटर है और कस्टमाइजेबल है तुम देखी रहे हो खुद से और काफी बड़ा है कोई दिक्कत नहीं है तो इस पर उनको ध्यान देना चाहिए और थोड़ा सा काम और करना चाहिए अब थोड़ा सा बैट के कर लेते हैं थक गये तो डिस्प्ले की बात करते हैं सबसे पहले सो लाइंज का डिस्प्ले है विद IPS पैनल टबलो क्यू एक्स जिये क्वालिटी के साथ आता यानिकी 2560 इंटु 1600 का रेजिल्यूशन चीजे खतम नहीं होती क्योंकि इतना दे दे तो एक लाग तक का प्राइस होता बट भाई प्रीम्यम माले सस्ता वाला नहीं है तो यहां पे 600 निट्स की ब्राइटनेस एक लाग से सब में 300 मैक्समुम जाती है 600 आती है इसमें DCI P3 100% है उसके बाद भी 240 हर्ट का डिस्प्ले और HDR 1000 का सपोर्ट जाने की the best of everything you can get right now in डिस्प्ले इस इन हेर बट किसे भी लैप्तॉप की best बात पता ही क्या होती है उसके आने वाले तो भाई पोर्ट तो बहुत है लेफ्ट हैं पे एक LAN पोर्ट है USB 3 Micro SD headphone jack पीछे की तरफ power socket है HDMI 2 Thunderbolt 4 पोर्ट याने की 40 Gbps per second की 2 पोर्ट बहुत बढ़ा नमबर है यही राइट हैंड साइट पे एक USB 3 है दूसरा USB 3 विच चार्जिंग है अगे इन ग्रेट पॉइट नो बुराई इन दिस एस्पेक्ट अब आते हैं इस लैपटोप की सवसे बड़ी बुराई वर 2.7 kg मतलब इस वन अफ दी हैविएस लैपटोप की तो बुर्ट इस लिटिल मूर 26 सेगिंड का आता है बट आई बिलीव 15 से कम होना चाहिए था नहीं है इशू है कंपनी को इस पे काम करना चाहिए मुझे लगता है बायोस का इशू है चीजे ठीक हो सकती है याप एजिली ड्राइवर्स अब डेट का वेट करो चीजे ठीक हो जाएंगी फिर लेटेस्ट लैपटोप है तो लेटेस्टेक्स हैं इंटेल किलर वाइफाई 6e क्यों ऐसे बोला आई डों डों बुलना मत और वेबकेम की बात करें तो इसमें 1080p का क्यामरा आता है और डूल माइक है साउंड क्वालिटी टॉप नॉच दूसरी बार चला रहा हूं क्यूंकि मैं यह कलर्स थोड़ा ज्यादा रेट दिख रहे यहां पर इतनी लाल मेरी स्किन है नहीं जितना ही दिखा र नहीं है वेबकेम टॉप लॉच है बट एक प्रिवसी शेटल उपर और डाल दो अगर वो डालोगी तो भाई वेबकेम में कोई प्रॉब्लम नहीं है तो अब आती है मुद्दे की बारी एक्साइटमेंट ऑन द पीक एंड टेस्ट ऑन द राइस क्रिस्टल डिस्क मार्क इ आइट स्पीड है नाइन सेवन टूवन इफ यू डॉट आपकेम अबाउट तो अस्पायर सेवन से कंपेर कर लो असूस तफ उस से कंपेर कर लो और मतला बाकी लाप टॉप से देख लेना दिस इस वन अफ दी फास्टेस्ट असेश्ड इन दा मार्कित राइट नाँ और जस लिटल बहुत बड़ा है फिर मुझे बोलना तो नहीं चोहिए भाई बैटरी 90 वाट आर की है चार से पांच घंटे का बैकप साइज देखो तुम इसका तुम्हें क्या लगाता दस घंटे का तो कैसे भी नि देने वाली ठीक है काम चला देगी समझ गये तुम समझदा करते हो बड़ जिस चीज का तुमको अपने दिल से इंतजार था वो था इसका परफॉर्मेंस टेस्ट तो भाई सिने बेंच बताता हूं में तुम्हें तो सिने बेंच आइट 23 में सका स्कोर है 1669 और मल्टी कोर है 20937 कंपेर कर लो इसको बाकियों से अब बड़ चीजे इडिंग स्कोर्स इंदा मार्किट और सबसे ज्यादा है किसी लाप्टप के लिए बट चीजे अभी खतम नहीं होती क्योंकि अभी दो तीन टेस्ट और है तो भाई PC Mark 10 में 7164 है 3D Mark में 13217 है और VR Mark में 9044 है एंड स्कोर की बेस्ट बात भाई ग्राफिक में हमारा नमबर आप इसको कहते है न परफॉमेंस एसी परफॉमेंस ट्रहिया में लाप आप से की बंदा देख कर खुष हो जाए मतलब नाव आए मुझ से नाव आए मुझ से लेट्स कुछ तो दी नू सेक्शन तो एर अक्चुल रियल लाइफ परफॉमेंस में क्या सीन है तो भाई में इसमें Android Studio डाला, टेस्ट करा, वर्किंग फाइं, एमुलेटर इस वर्किंग, पत्री स्मूध, आटोकैट इस अलसो वेरी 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 स्मूध, और यॉर फेवरेट, माय फेवरेट, सॉलिड वर्क्स, अनधर एक्स्पीरियंस फ्रॉम अनधर वर्ड और हाँ, तो मैं बिल 65W की TGP के साथ आता है, और इसमें तुम्हारा Optimus आता है, क्या है वो, मक्स्विच का बाप समझ दो, ठीक है, मतलब एक स्टेप अहेड है, ठीक है, बहुत सारी चीज़े टेस्ट करी, और पफॉर्मेंस में कहीं पर भी कोई भी ड्रॉप नहीं है, एक्सेप्ट, गेमिंग तो दूसरी दुन्या की, मगर ग्यान नहीं, रियल लाइफ देखो और खुद बताओ, तो यार, जैसे कि दुम देख पा रहे हो, GTA 5 की हाइस सेटिंग्स पे, 180, 160, 170 तक तुम्हें यहाँ पर स्कोर देखने को मिल जाएगा, अब टेमप्रेचर सस्टेनेबल है, उसमें दिक सुपर क्वालिटी, बट वेन इट कमस तो परफार्मेंस, तो यार, RDI 2 ने बहुत अच्छे से अप्टिमाइज करा है, मुझे लगता है कि ग्राफिक कार्ड मार्केट में नहीं आया अभी, प्रोसेसर भी जल्दी से नहीं आया है, ड्राइवर्स उतने अप्टिमाइज न तो यार, जैसा कि तुम देख रहे हो, भाई, 2K पर भी 90+, 80+, अराम से जा रहा है, टेक्च्चर क्वालिटी बहुत अच्छी है, बहुत यचा एक्स्पीरियस है, तो एक तरीके से तुम्हें या पे बहुत अच्छा एक्स्पीरियस और बहुत मज़े आने वाले, ठीक है, क करते हैं इस गेम को, तो यार, जैसा कि तुम देख रहे हो, 60 FPS तुम्हें यहाँ पे बेसिक इंट्रो में देखने को मिल जाता है, टेंपरेचर यहाँ पे भी कंट्रोल में कोई दिक्कत नहीं है, और यहाँ पे ज्यादा कुछ बताने के लिए है भी नहीं, एक अच्छा ग सारे गेम बड़े आचाल रहे थे, बट मैंने जीटिय में देखा है, टेंपरेचर 90 प्लस क्रोस कर रहा है, कभी-कभी 100 भी टच कर रहा है, आई बिलीव ड्राइवर्स इशू है, वरना ऐसा ये लाप्टाप है नहीं, आने वाले टाइम में ड्राइवर आएंगे, तो अच के टेंपरेचर काफी कंट्रोल थे, इसमें इशू है, आई बिलीव प्यॉर्ली ड्राइवर इशू, बाकी पात करें इसमें आने वाले सॉफ्वेर की, विंडोस 10 आती है, MS Office नहीं आता है, बाकी प्रिडेटर सें सॉफ्वेर इसमें आता है, मैं तुमें दिखाई चुका ह अब आते हैं मुद्दे की चीज, ले या नहीं ले, वेल फ्रैंकली इसका कोई अल्टरनेटिव नहीं है मार्केट में, if you want a laptop with the highest possible settings in windows, then this is your only option, बाकी देखो, ये लाप्टोप धाई लाग का आता है, और इस लाप्टोप का कोई कॉम्पटीशन है फिलाल मार्केट में, not a single one, बाकी जो लोग इसको लेने वाले हैं, मुझे मैंसे जरू करना और जो लोग नहीं लेने वाले हैं, बाई, वो कमेंट भी एक बार समोसा लिक दो, तो मिलते हैं इस तर आगली वीडियो पर तब तक के लिए, बाबाई!